Hello everyone, welcome to ookul, India के सबसे अफोर्डेबल लर्निंग प्लेटफॉर्म में आप सभी लोगों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आइए अपने certificate physical and human geography GC Leong के कोर्स को हम लोग आगे बढ़ाते हैं। Chapter 5 में हम लोग हैं, landforms made by running water की बात हम लोग इस चैप्टर में कर रहे हैं। और अभी तक तीन पार्ट में इस चैप्टर में हम लोग River System के बारे में समझ चुके हैं, ठीक है। और हम लोगों ने ये भी समझा कि जो कोर्सेज ऑफ रिवर है, कि अपर कोर्स और मिडिल कोर्स होता है तब किस तरीके के लैंडफॉर्म्स वगैरह बनते हैं, जब लोअर कोर्स होता है तब किस तरीके के लैंडफॉर्म्स वगैरह बनते हैं। स्पेसिफिकली हमने लास्ट पार्ट में जो है वो बात की थी हमारे लोअर कोर्स के लैंडफॉर्म्स को लेकर, यानी कि जहां पर हमने देखा था कि फ्लड प्लेन बनता है, हमारे ऑक्सबो लेक्स बनते हैं, जहां पर डेल्टा बनता है, उसमें भी मैंने आपको टाइप्स ऑफ डेल्टास जो थे वो बताए थे, ठीक है। तो आज इसी में जो इस चैप्टर का लास्ट पार्ट है, that is river rejuvenation and human aspects of river, थोड़ा सा उसको हम लोग जल्दी से देखेंगे और ये चैप्टर को आज हम कंप्लीट कर लेंगे, ठीक है। तो आगे बढ़ने से पहले मैं आप सभी लोगों से एक बार फिर से रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि जो लोग इस कोर्स को, इस वीडियो सीरीज को फॉलो कर रहे हैं, जिनको ये पसंद आ रही है, जिनको ये वर्दी लग रही है, वो लोग प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोस को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ताकि सभी लोगों तक, या मैं कहूँगा कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक हमारा जो ये कंटेंट है, जो ये कोर्स है, ये प्लेटफॉर्म है, ये पहुँच सके। और बाकी जो लोग चैनल पर नए हैं, अगर उन लोगों को भी कंटेंट हेल्पफुल लग रहा है तो उनसे भी मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि आप लोग भी चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें, ताकि कोई भी वीडियोस हमारी तरफ से पोस्ट होता है तो सबसे पहले उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके, ठीक है। चलिए तो स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर, चलते हैं अपनी बुक की तरफ। देखिए आज हमें बात करनी है River rejuvenation. रिजुविनेशन का मतलब क्या है? रिजुविनेशन का मतलब है एक तरीके से कि रिवर वापस से क्या हो रही है, यंग हो रही है, ठीक है। अब देखिए कैसे होगी ये चीज। सबसे पहले यहां पर क्या लिखा गया है कि the earth's crust is far from stable and it is not surprising that in the course of rivers development parts may be uplifted और depressed, giving rise to certain characteristic features associated with rejuvenation, that is being young again. यानी कि दोबारा से क्या होना, यंग होना, या एक तरीके से कह सकते हैं कि जवान होना, ठीक है। अब देखिए लिखा क्या गया है कि जो अर्थ क्रस्ट है वो स्टेबल नहीं है, it is far from stable, वो स्टेबल नहीं है, ठीक है। और ऐसा हो सकता है कि रिवर के कोर्स के डेवलपमेंट के दौरान कुछ पार्ट्स ऐसा है जो ऊपर उठ जाए यानी कि अपलिफ्ट हो जाए, कुछ पार्ट्स ऐसे हो सकते हैं जो डिप्रेस हो जाए यानी कि नीचे बैठ जाए, ठीक है। तो उससे कुछ अलग तरीके के हमारे सर्टेन फीचर्स, कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स बन सकते हैं, they are which are associated with your rejuvenation, ठीक है। अब इसमें दो तरीके का मूवमेंट होता है, पहला है एक Negative movement, दूसरा है Positive movement. एक एक करके हम इन मूवमेंट्स को देखेंगे, समझेंगे और जानेंगे कि किस तरीके के हमारे कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स जो है वो बनते हैं, ठीक है। देखिए सबसे पहले बात की जा रही है Negative movement की। Negative movement का मतलब क्या है? When there is an uplift of land और a fall in sea level. देखिए दोनों का मतलब एक ही है, ठीक है, लिखा अलग अलग तरीके से गया है, मतलब एक ही है। या तो जो लैंड का पोर्शन है वो ऊपर उठ गया है, या फिर जो समुद्र का लेवल है वो नीचे हो गया है, ठीक है, एक ही चीज है, समझ सकते हैं आप। दोनों के बीच में क्या हो रहा है, डिफरेंस बढ़ रहा है। मतलब आपको ये समझना है कि सी लेवल और लैंड के बीच का डिफरेंस जो है वो बढ़ रहा है, ठीक है। या तो वो लैंड ऊपर उठ गई है तब भी बढ़, बढ़ सकता है, या फिर जो सी लेवल है वो नीचे हो गया है तब भी बढ़ सकता है, ठीक। दोनों के बीच में डिफरेंस बढ़ रहा है, ये हमें समझना है।
ठीक, अब डिफरेंस बढ़ने से क्या होगा, डिफरेंस बढ़ने से क्या होगा, this will steepen the slope. अब स्लोप ज्यादा स्टीप हो जाएगा और डाउन कटिंग जो है वो ज्यादा हो जाएगी, आप कह सकते हैं रिन्यूड हो जाएगी। हमने पढ़ा था कि जहां पर हमारा स्टीप स्लोप, स्लोप जो है वो स्टीप होता है, कहां पर, अपर कोर्स में, वहां पर क्या होती है, डाउन कटिंग ज्यादा होती है, और जैसे जैसे रिवर अपने मिडिल कोर्स की तरफ को आती है वहां पर उसकी डाउन कटिंग कम हो जाती है और लेटरल कटिंग, या आप कह सकते हैं कि लेटरल कोरेजन या लेटरल इरोजन जो है वो बढ़ जाता है। अब यहां पर क्या लिखा गया है कि अगर हमारा सी लेवल नीचे हो रहा है या लैंड ऊपर हो रही है तो दोनों के बीच में क्या होगा, एक तरीके से आप कह सकते हैं डिफरेंस बढ़ेगा। डिफरेंस बढ़ रहा है यानी कि स्लोप का स्टीपनेस बढ़ रही है, स्लोप का ग्रेडियंट बढ़ रहा है, तो डाउन कटिंग क्या हो जाएगी, ज्यादा हो जाएगी। पहली चीज ये समझनी है, ठीक। दूसरा क्या दिया गया है, a fall in the sea level leaves the flood plain at an increase altitude above the sea level. क्योंकि फ्लड प्लेन क्या था, फ्लड प्लेन वो रीजन था जहां पर नदी आके अपना सारा का सारा जो एल्यूवियम वगैरह था, जो सेडिमेंट वगैरह था, उसको डिपॉजिट कर रही थी, ठीक। अब वो क्या था, वो एक तरीके से आप कह सकते हैं कि सी लेवल पर था। जैसे हमने बताया था लास्ट में जो डेल्टा बनता है वहां पर, जहां पर फ्लड प्लेन होता है उसके आगे डेल्टा बनता है वहां पर, ठीक है। अब क्या हुआ है कि जब सी लेवल नीचे गिर गया है या फिर लैंड का पोर्शन ऊपर उठ गया है तो फ्लड प्लेन एक ऊपर हाइट पे आ गया है, increase altitude above the sea level. The river with its renewed vigour cuts into the former flood plain, leaving behind terraces on both sides of the river. अब क्या होगा कि वो जो फॉर्मर वाला फ्लड प्लेन है, यानी कि जो पहला वाला लेवल ऑफ फ्लड प्लेन था, रिवर उसको भी काटेगी। क्यों काट रही है ये आपको मैंने पहले ही बता दिया, क्योंकि रिवर का क्या बन चुका है, जो स्लोप है वो स्टीप हो चुका है और डाउन कटिंग बढ़ चुकी है, ठीक है, डाउन कटिंग रिन्यू हो चुकी है, तो इसलिए अब वो उसको काटेगा और क्या बनाएगा वहां पर, टेरेसेस, या फिर इसको बोला जाता है River terraces, ठीक है। यहां पर इसको देख सकते हैं आप डायग्राम में, ये सबसे पहले आपको दिख रहा है कि ओल्ड फ्लड प्लेन है, ये जो ऊपर का पोर्शन है this is your old flood plain, ठीक है। अब क्या हुआ है कि बाद के एरिया में, मतलब बाद के टाइम में क्या हुआ कि ये, ये नीचे हो गया, ठीक है, आप देख सकते हैं नीचे हो गया, तो यहां पर से रिवर नीचे गिरेगी, यहां पर एक तरीके से कटिंग होगी और ये वाला जो पोर्शन ऊपर की तरफ को बन जाएगा, this will act as a river terrace, ठीक है, इसको टेरेस या River terrace बोला जाता है, ठीक, टेरेस या फिर River terrace. टेरेस का मतलब कुछ नहीं है, छत, एक तरीके से जो ऊपर का area that will become the terrace, ठीक, समझ गए इस चीज को आप। इसके बाद क्या लिखा गया है कि there is also a break on the graded profile of the river often marked by a series of rapids. अब रैपिड्स क्या थे हमें पता है, जहां पर हमने देखा था कि बीच में अगर कहीं पर कोई रेजिस्टेंट रॉक आ जा रहा है तो दैट बिकम्स अ रैपिड, यानी कि वहां पर नदी क्या कर रही थी, छलांग लगा रही थी, ठीक है, छलांग लगा रही थी, रैपिड बन रहा था। This point where the old and rejuvenated profile meet is called the Knickpoint और रिजुविनेटेड हेड, ठीक है। अब देखिए यहां तक आप इसको देखिए, यहां से ये रिवर आ रही है अपनी ओरिजिनल कोर्स पे, यहां पर ये फ्लड प्लेन नीचे हो गया, यानी कि आप कह सकते हैं नया फ्लड प्लेन नीचे हो गया या सी लेवल नीचे हो गया, तो यहां पर नदी को रैपिड होगा, यहां पर एक तरीके से क्या होगा, झटका मिलेगा नदी को, ठीक है, यहां पर स्टीप स्लोप होने की वजह से, तो इसी पॉइंट को बोला जाता है Knickpoint, Knickpoint या रिजुविनेटेड हेड, ठीक है।
इसके बाद देखिए आगे क्या लिखा गया है, if rejuvenation occurs in the upper course, अगर रिजुविनेशन अपर कोर्स में हो रहा है यानी कि ऊपर के एरिया में हो रहा है तो क्या होगा, the river valleys are deepened and the steep sided gorges are formed. ठीक है, स्टीप साइडेड गॉर्जेस बनेंगे, क्योंकि आपको ये बात समझनी है रिजुविनेशन हो रहा है इसका मतलब क्या है कि वहां पर जो हमारा डाउन कटिंग है वो बढ़ रही है। सिंपल सी बात आपको ये समझनी है। और ऊपर के कोर्स में हमें पहले ही पता है कि डाउन कटिंग होती है, अब रिजुविनेशन होने की वजह से डाउन कटिंग और बढ़ जाएगी। ठीक है, तो जो वैलीज है वो ज्यादा डीप हो जाएंगी। डीप तो पहले भी थी, वी शेप्ड वैलीज पहले भी बन रही थी, लेकिन अब वो ज्यादा डीप हो जाएंगी, गहरी हो जाएंगी। ठीक है, और स्टीप साइडेड गॉर्जेस भी बनेंगे। In the middle and lower course vertical corrosion replaces lateral corrosion and the existing meanders are vertically eroded by the rejuvenated stream. अब देखिए यहां पर इसको समझना है, यहां पर आपको पढ़ के कंफ्यूजन हो सकता है, इसको समझना है। ठीक है, अब यहां पर क्या होगा कि हमें पता है कि जो मिडिल और लोअर कोर्स है, स्पेसिफिकली अगर हम मिडिल कोर्स की बात करें तो हमने पता था कि मिडिल कोर्स में क्या होता है कि वर्टिकल कोरोजन बहुत कम है या वर्टिकल इरोजन जो है वो बहुत ही कम था। वहां पर क्या रिप्लेस हो जाता है, लेटरल। हमने पढ़ा था जहां पर लेटरल इरोजन होता है इन द मिडिल कोर्स, जहां पर मींडर्स बनते हैं जिनको रेस्ट्रिक्शन मिलता है हमारे इंटरलॉकिंग स्पर्स वगैरह से। ठीक है, अब यहां पर क्या होगा कि जो ये मैं बता रहा हूं रिजुविनेशन का एक ही इफेक्ट है मेजर जो आपको ध्यान रखना है, और वो क्या है, वो ये है कि हमारी डाउन कटिंग बढ़ रही है। अब हमारा जो मिडिल पोर्शन था जहां पर पहले बीच में नॉर्मल कंडीशन में डाउन कटिंग कम हो गई थी, down cutting was replaced by side cutting, या आप कह सकते हैं लेटरल कोरोजन। लेकिन अब यहां पर क्या होगा, वापस से डाउन कटिंग बढ़ जाएगी। ठीक, डाउन कटिंग बढ़ेगी तो जो हमारे एग्जिस्टिंग मींडर्स हैं they will be vertically eroded. ठीक है, उनमें क्या होगा, they will be vertically eroded. ठीक है, and a distinct new inner new inner trench is cut in the old valley and the river develops a deep valley with entrenched और Incised meanders. ठीक है, ये Entrenched और Incised meander जो है थोड़ा सा मैं कहूंगा कि गलत लिखा हुआ है, क्योंकि Incised meander जो होता है इसके दो टाइप होते हैं, एक होता है Entrenched और दूसरा होता है इनग्रोन। ठीक है, that is known as ingrown. दो होते हैं, मतलब एक Entrenched होता है, एक इनग्रोन होता है। ठीक, मैं थोड़ा सा आपको इसको यहां पर देखिए हमें स्पेस मिल गया, मैं एक काम करता हूं कि आपको इन चीजें यहां पर थोड़ा सा समझा देता हूं। ठीक है, Incised meanders जो है वो आप समझ गए क्या हो रहा है, जो मींडर्स हैं अगर उनकी वर्टिकल डाउन कटिंग ज्यादा हो रही है तो that is your incised meanders. ठीक है, अब Incised meanders के ही दो कैटेगरी होती है, एक होता है Entrenched, ठीक है, इसको मैं आपको यहां पर समझा देता हूं, एक होता है Entrenched और दूसरा होता है इनग्रोन। ठीक है, इनग्रोन। अब इनके बारे में मैं यहां पर थोड़ा थोड़ा लिख देता हूं क्या होता है। Entrenched meander is symmetrical, ठीक है, इसमें सिमेट्रिकल होता है, दिस इज सिमेट्रिकल। इसमें क्या है कि जो हमारी डाउन कटिंग है, डाउन कटिंग जो है वो ज्यादा होती है। ठीक है, river down cuts, down cuts too quickly, ठीक है। डाउन कटिंग ज्यादा तेजी से होती है तो इसलिए क्या है कि साइड कटिंग के लिए टाइम नहीं मिल पाता, ठीक है, इसलिए जो इसके साइड कटिंग होंगी वो कम होंगी, ठीक है। इसीलिए यहां पर क्या है कि द लेटरल इरोजन या लेटरल कोरिजन, जो भी आप लिखना चाहें, लेटरल इरोजन या लेटरल कोरिजन इज लो, काफी कम होता है, ठीक। अगर हम इनग्रोन की बात करें तो ingrown is asymmetrical, that is asymmetrical, ठीक है, जस्ट मतलब सारे के सारे फीचर्स इसके जस्ट अपोजिट हो जाएंगे। यहां पर जो है the river down cuts, river down cuts at less rapid pace, ठीक है, इतना तेजी से जो है वो डाउन कटिंग नहीं होगा, ठीक है, एट लेस रैपिड पेस, और जो लेटरल इरोजन है वो थोड़ा सा ज्यादा होगा, ठीक है, lateral erosion will be, lateral erosion is more, यानी कि एक तरीके से आप कह सकते हैं कि जो हमारा Entrenched meander बन रहा है उसमें हमारा लेटरल इरोजन आप कह सकते हैं कम है या बहुत ही कम है, मैं कहूंगा कि ना के बराबर है, ठीक है। और डाउन कटिंग जो है वो बहुत ज्यादा है, यानी कि इसमें जो डीप होगा, जो वैली की डीपनेस है वो ज्यादा किसमें होगी, Entrenched meander के केस में, ठीक है। इनग्रोन के केस में थोड़ा सा कम होगी क्योंकि यहां पर डाउन कटिंग जो है वो थोड़ा सा कम रैपिड पेस में हो रही है और लेटरल इरोजन भी यहां पर ज्यादा है, इसकी वजह से ये एसिमेट्रिकल होते हैं, यानी कि ये सिमेट्रिकल नहीं होते हैं और ये सिमेट्रिकल होते हैं, ठीक है। This is symmetrical, this is not symmetric, ठीक है। चलिए इसको आई होप कि आप समझ गए होंगे। और Entrenched और Incised meanders क्या होता है मैंने आपको बता दिया। इंसिस्ड के ही ये दो पार्ट होते हैं, that is entrenched and ingrown, ठीक है। इसका एग्जांपल दिया गया है, the best developed incised meanders are those of the river Colorado USA, where uplift of 7000 feet in the tertiary period renewed down cutting to a fantastic depth. अब 7000 फीट की अगर अपलिफ्ट हुई है तो आप समझ सकते हैं कि डाउन कटिंग कितनी ज्यादा हुई होगी, ठीक है। In some parts of the Grand Canyon the depth is almost a mile, कहीं कहीं पर तो डेप्थ जो है ग्रैंड कैनियन जैसी जगह पे एक माइल तक हो चुकी है, ठीक है। It is 10 miles wide at the top and 300 miles long. Other examples are the river Moselle in Germany, River Wear in Durham, England and Wye Valley in the Monmouthshire, ठीक है। तो ये तो था नेगेटिव, हमारा जो था Negative movement. Negative movement का मतलब मैंने आपको बताया कि या तो लैंड का पार्ट ऊपर बढ़ रहा है या सी का लेवल नीचे हो रहा है, यानी कि इन दोनों के बीच में क्या हो रहा है, डिफरेंस बढ़ रहा है, ठीक है। अब इसी के साथ हम दूसरा देखेंगे, that is your positive movement. Positive movement में क्या है कि या तो लैंड का डिप्रेशन हो रहा है, there is a depression of land, या फिर rise in the sea level. अब आप समझ सकते हैं कि इन दोनों के बीच में जो गैप है या जो ग्रेडियंट है वो क्या हो जाएगा, दैट विल बी लेस, वो लोअर हो जाएगा, ठीक। This will submerge the lands along the coast, drown the valleys and weaken the erosive power of the river. इसका जो इफेक्ट है वो जस्ट उल्टा होगा। Positive movement में जो इफेक्ट है वो जस्ट उल्टे होंगे एज ऑफ Negative movement, ठीक है। यहां पर क्या होगा कि अब जो इरोसिव पावर है रिवर की वो कम हो जाएगी, ठीक है, इरोसिव पावर कम हो जाएगी। जो लैंड अलोंग दी कोस्ट है वो, जो लैंड अलोंग दी कोस्ट है वो सबमर्ज हो जाएगी, यानी कि वो पानी में डूब जाएगी, ठीक है। जो वैलीज वगैरह है वो डूबने लगेगी, ठीक। अब ये चीज होंगी यहां पर। The flow is checked and large quantities of sediment will be dropped, ठीक है। अब यहां पर क्या होगा कि सेडिमेंटेशन जो हमारा लोअर कोर्स में हो रहा था वो अब थोड़ा सा मिडिल कोर्स में ही होना शुरू हो जाएगा, ठीक है। The lower course of the river may be partly in the sea and the features of deposition are shifted upward in the middle course, to the middle course, ठीक है। यानी कि मैं बताया जो डिपोजिशन हमारा नीचे हो रहा था वो ऊपर की तरफ को होने लग जाएगा। The upper course is little affected when there is rise in the sea level. Upper course में बहुत ज्यादा फर्क नहीं पड़ता है। In many areas where the sea has risen, this was probably caused by the release of water locked up in the ice masses during the quaternary ice ages, ठीक है। क्वाटरनरी आइस एजेस में जो पानी इकट्ठा हो गया था आइस मासेस में, वो उसके बाद क्या हुआ कि समुद्र में आया तो उससे समुद्र का लेवल बढ़ गया, उससे इस तरीके का जो ये हुआ है क्या Positive movement, ठीक है। अब देखिए मैं आपको इसको याद रखने का एक बहुत ही सिंपल तरीका बताता हूं, ठीक है, ध्यान से देखिएगा। Negative movement और Positive movement मैंने आपको दो बताए, ठीक है। कैसे आपको याद रखना है मैं बताता हूं, आपको सारे के सारे इफेक्ट्स भी अपने आप ऑटोमेटिकली याद हो जाएंगे। देखिए Negative movement का मतलब क्या है कि जो डिफरेंस है, अब मैं यहां पर लिख रहा हूं डिफरेंस, ठीक है। आपको डिफरेंस समझना है किसके बीच का डिफरेंस है, ये सी लेवल और लैंड के बीच का डिफरेंस है, वो भी मैं यहां पर लिख दूंगा। यहां पर क्या हो रहा है कि difference is increasing, difference increases, और पॉजिटिव में क्या हो रहा है, डिफरेंस डिक्रीजेस, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक। अब ये डिफरेंस किसके बीच का है मैं ये भी आप लोगों के लिए यहां पर लिख देता हूं, अदरवाइज आप लोगों को डाउट हो सकता है। It's a difference between land and sea level, ठीक है। इनके बीच का डिफरेंस अगर बढ़ रहा है वो नेगेटिव के केस में होगा, पॉजिटिव के केस में क्या होगा कि डिफरेंस घट रहा है। अब आपको समझ सकते हैं कि अगर लैंड ऊपर उठ रही है या सी लेवल नीचे बैठ रहा है तो डिफरेंस बढ़ेगा, और अगर लैंड नीचे बैठ रही है यानी कि लैंड सबसाइड कर रही है, सबमर्ज कर रही है, ठीक है, या डिप्रेस कर रही है और सी लेवल बढ़ रहा है तो डिफरेंस कम होगा, यानी कि वो पॉजिटिव है। इतना आप समझ गए यहां से। इसके बाद मैं आपको ये चीज याद रखने का तरीका बताता हूं कि किस तरीके से आप लोग ये देख सकते हैं कि कहां पर जो इफेक्ट है वो क्या होगा, ठीक है। यहां पर आपको ध्यान रखना है जब नेगेटिव चीजें हो रही हैं, ठीक है, जब नेगेटिव चीजें हो रही है यानी कि जब हमारा जो डिफरेंस है वो बढ़ रहा है, तो हमें ये चीज ध्यान रखनी है कि जो हमारा रिवर का कोर्स है, ठीक है, ऐसे करके मैं रिवर का कोर्स दिखा देता हूं जनरली, ठीक है। रिवर के कोर्स में जो चीजें हैं, जो फिनोमेना है वो डाउनवर्ड शिफ्ट कर रहे हैं, बस ये आपको ध्यान रखना है। और इसके केस में क्या है कि जो रिवर का कोर्स है इसमें फिनोमेनाज अपवर्ड शिफ्ट कर रहे हैं, बस ये समझ गए आप। इसमें क्या है कि ये अगर अपर कोर्स है, ये अगर मिडिल कोर्स है, ये अगर लोअर कोर्स है, ठीक। इसी तरीके से ये अपर कोर्स, ये मिडिल कोर्स, ये लोअर कोर्स। अब इसमें क्या था कि नॉर्मल कंडीशन में जो फिनोमेना मिडिल कोर्स में हो रहे थे वो यहां पर लोअर कोर्स में होंगे, जो यहाँ पर अपर कोर्स में हो रहे थे वो यहाँ पर मिडिल कोर्स में होंगे, ठीक, क्योंकि जैसे हमने पढ़ा था कि अपर कोर्स में क्या होता है, अपर कोर्स में हमारी डाउन कटिंग वगैरह ज्यादा होती है, ठीक है, हमारा वर्टिकल कोरिजन ज्यादा होता है। अब अगर हमारा नेगेटिव डिफरेंस हो जाएगा तो वही चीज जो है मिडिल कोर्स में होने लगेगी। ये बात आपको समझनी है। मिडिल कोर्स में जो हमारा डिपोजिशन थोड़ा बहुत था, जो मींडरिंग फॉर्मेशन वगैरह ज्यादा हो रही थी, वो अब लोअर कोर्स में होने लग जाएगी। सिमिलरली अगर हमारा पॉजिटिव डिफरेंस है या फिर डिफरेंस जो है वो डिक्रीज कर रहा है तो क्या हो रहा है, तो जो हमारे फिनोमिनाज लोअर कोर्स में होते थे वो फिनोमिना हमारे मिडिल कोर्स में होने शुरू हो जाएंगे। जैसे कि लोअर कोर्स में मैंने बताया था डिपोजिशन ज्यादा होता है, अब वही फिनोमिना शिफ्ट हो जाएगा मिडिल कोर्स में। बस ये आपको ध्यान रखना है। अगर आप इतना पॉइंट अगर याद इसका रख लेंगे तो फिर बाकी कौन सी जगह पे क्या बन रहा है, कहां पर क्या चेंज आ रहा है, वो आपको याद रखने की जरूरत नहीं है। अगर आपने पिछले दो वीडियोज में से हमारे जो अपर कोर्स में क्या हो रहा है, मिडिल कोर्स में क्या हो रहा है, लोअर कोर्स में कौन कौन से फिनोमिनाज, कौन कौन से लैंडफॉर्म्स बन रहे हैं, वो आपको याद रखना है। और बाकी आपको ये चीज याद रखनी है कि शिफ्टिंग किस तरीके से हो रही है, नीचे की तरफ को शिफ्ट हो रहा है वो Negative movement के केस में है, यानी कि जब डिफरेंस बढ़ रहा है, और Positive movement यानी कि डिफरेंस जब घट रहा है उस केस में मूवमेंट अपवर्ड है। बस इतना आप याद रख लो, काम हो गया। इससे ज्यादा याद रखने की और इससे ज्यादा अपना दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है, जरूरत है ही नहीं, मैं कह रहा हूं, ठीक है। चलो समझ जाए आप मेरी बात। चलो आगे देख लेते हैं फटाफट से। The human aspects of river. In many countries rivers form the chief highway of commerce and transport, यानी कि रिवर्स के थ्रू क्या होता है, कॉमर्स और ट्रांसपोर्ट, यानी कि आप कह सकते हैं कि सामान वगैरह भेजा जा सकता है या it is used as a means of transport. The Yangtze Kiang is navigable up to the thousand miles from its mouth. The Amazon, the world's greatest river, is navigable 2300 miles upstream to the foot of the Andes, though it is less extensively used. मैं फिर से कहूंगा, जिस तरीके के एग्जाम्पल्स यहाँ पे दिए गए हैं, this is a foreign author book, तो ये हमारी भी मजबूरी है इसको पढ़ना इस तरीके से एग्जाम्पल्स को, ठीक है। लेकिन मैं फिर से कहूंगा कि जिन लोगों के करिकुलम में ये बुक नहीं है, ठीक है, जिन लोगों के स्कूल में ये बुक अगर कोर्स में प्रिस्क्राइब्ड है तो उन लोगों को तो ये एग्जाम्पल जो है वो याद रखने पड़ेंगे। और याद रखने कैसे हैं, लोगों ने बहुत बार मुझसे ये भी पूछा है कि किस तरीके से इसको याद रखें। तो सीधी सी बात है, आप एग्जाम्पल्स को एक बार पढ़ें, दो बार पढ़ें, चार बार पढ़ें, आप इसको मल्टीपल टाइम्स रिवाइज जब करेंगे तो आपको ये चीजें अपने आप याद हो जाएंगी, ठीक है। और दूसरी बात यह है कि जो हमारे कंपटीशन वाले स्टूडेंट्स हैं, जो कंपटीशन के एस्पिरेंट्स हैं, उनके लिए मैं कहूंगा कि ये एग्जाम्पल्स एज सच ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। आप यहां से रिलेटेड एग्जाम्पल जो है वो अपने इंडिया के पर्सपेक्टिव में देखिए। जैसे यहां पर हम लोग बात कर रहे हैं chief highway transport and commerce के लिए रिवर्स यूज की जा रही है, मतलब you can directly connected to the inland waterways. Inland waterways में आप जा सकते हैं। जो हमने human geography की या जो इंडिया पीपल एंड इकोनॉमी की स्पेसिफिकली मैं बात करूंगा, वहां पर जो हमने geography का कोर्स है उसमें जो हमने ट्रांसपोर्ट वाला चैप्टर पढ़ा है, वहां पर हम लोगों ने इनलैंड वाटरवेज को लेकर बात की है, तो आप उसको वहां से कनेक्ट कर सकते हैं और वहां के एग्जाम्पल्स आप इसमें यूज कर सकते हैं, ठीक है। क्योंकि एज सच यूपीएससी के एग्जाम की मैं बात करूं या और भी किसी एसएससी रेलवेज वगैरह के एग्जाम की मैं बात करूं तो वहां पर आपसे ये यांगजे कियांग का एग्जाम्पल और आपसे ये अमेजन का एग्जाम्पल ऐसा नहीं पूछा जाएगा, ठीक है। वहां के लिए एग्जाम्पल आप लोग जो है अपने इंडिया के रिस्पेक्ट में याद रखें तो ज्यादा बेटर है। Even the Nile with its cataract is navigable for its 960 miles up to the first cataract at Aswan, ठीक है। अब ये जो चीज यहाँ पर दी गई है वो हमें धीमे धीमे एग्जाम्पल यही पढ़ने पड़ेंगे, ठीक है। आप लोग इसके एग्जाम्पल जो है वो अपने अकॉर्डिंग मैंने जैसे बताया आपको चेंज कर सकते हैं, ठीक है। Other major rivers such as the Mississippi, Mississippi Saint Lawrence आपके नॉर्थ अमेरिका में है, राइन डेन्यूब आपकी यूरोप में है, कॉन्गो अफ्रीका में है, मरे डार्लिंग आपकी ऑस्ट्रेलिया में है, मेकोंग और इरावती आपकी जो है वो एशिया में है। They all serve as the important waterways for their respective countries, ठीक है। Some of them are useful for transporting logs to the saw mills. Logs क्या होते हैं? जो लकड़ी के बड़े बड़े क्या कहते हैं उसको लॉग्स होते हैं। लकड़ी के लॉग्स को क्या बोला जाता है? लॉग्स ही बोलते हैं उनको, है ना। उनको सॉ मिल्स मतलब जो आरा मशीन्स होती है वहां तक उनको भेजा जाता है। Others are used to export bulky goods and import food stuffs and raw materials, यानी कि एक्सपोर्ट इंपोर्ट यानी कि सामान को भेजने के लिए और इसके लिए यूज किया जाता है, ठीक है। But all rivers undertake three closely interrelated activities जो है इरोजन, ट्रांसपोर्टेशन एंड डिपोजिशन, ठीक है। तीनों इस तरीके की जो एक्टिविटीज है वो हर रिवर में होती है। Their work has therefore both advantage and disadvantage from a human point of view, ठीक है। अब देखते हैं rapids and waterfalls interrupt the navigability of a river. हमें पता है कि वाटरफॉल अगर कहीं पर होगा या कहीं पर अगर रैपिड होगा, ठीक है, तो वहां पर क्या होगा कि वो रिवर नेविगेबल नहीं रहेगी। By depositing large quantities of sediments in the lower course, the river silts up ports, preventing large steamers from anchoring close to the shores. ये बात भी हमने की है कि जो अगर कोई ऐसा शोर है जिसमें नीचे डिपोजिशन ज्यादा है, ठीक है, रिवर के फ्लोर में डिपोजिशन ज्यादा है, तो वहां पर हम जो शोर होगा यानी कि जो तट होगा वहां के ज्यादा पास आप बड़े स्टीमर्स नहीं ला सकते। क्यों नहीं ला सकते? क्योंकि उनके नीचे का हिस्सा जो है फिर वो मिट्टी में, वो उसमें पत्थरों में और मिट्टी में टकराता है, फिर उसको टूटने का डर रहता है, ठीक है। यही एग्जाम्पल हमारे पास इंडिया के रिस्पेक्ट में आप इसको समझ सकते हैं। हमारे पास वेस्टर्न कोस्ट और ईस्टर्न कोस्ट है, और हम लोगों ने ये बात पहले भी करी है कि वेस्टर्न कोस्ट में हमारे जो नंबर ऑफ पोर्ट्स हैं वो ज्यादा है और ईस्टर्न कोस्ट में हमारे नंबर ऑफ पोर्ट्स कम है। क्यों? क्योंकि हमारा जो वेस्टर्न कोस्ट है यानी कि जो हमारा गुजरात और महाराष्ट्र साइड वाला कोस्ट है वो सबमर्ज्ड कोस्ट है। सबमर्ज्ड कोस्ट का मतलब क्या है कि उसमें अगर आप जो कॉन्टिनेंटल शेल्फ होती है वो थोड़ा सा नीचे है, यानी कि वहां पर क्या है कि जो जहाज है, जो शिप्स वगैरह है वो ज्यादा पास आ सकते हैं, ठीक है। और जो हमारा दूसरी साइड का है यानी कि जो कोलकाता चेन्नई वाला जो पोर्ट है और जो उड़ीसा वाला पोर्ट है यानी कि ईस्टर्न साइड का पोर्ट, वो इमरजेंट कोस्ट है। इमरजेंट कोस्ट का मतलब क्या है कि उसके जो कॉन्टिनेंटल शेल्फ है वो ज्यादा डीप नहीं है, और कॉन्टिनेंटल शेल्फ ज्यादा डीप नहीं है तो आप समझ सकते हैं कि उसमें नीचे पत्थर वगैरह है, ठीक है, पत्थर वगैरह है मतलब ज्यादा जो शिप वगैरह है वो ज्यादा तट तक नहीं आ सकते, वो ज्यादा कोस्ट लाइन तक नहीं आ सकते, नीचे उनके पत्थर लगेंगे तो उनके टूटने का डर है, ठीक है। यही चीज यहां पर समझाई गई है, सीधी सी बात जो दी गई है, ठीक है ना। अब इसको आपको मैं वही बता रहा हूं कि आपको यहां से चीजों को पढ़ना है, समझना है, और कंसेप्ट आपको अपनी पूरी की पूरी geography एज अ होल Geography लेके पढ़ेंगे इसको आप। मैं यही समझाने की कोशिश आप लोगों को और दिनों भी कर रहा हूं। हालांकि हमने Geography जो है वो बुक्स वाइज पढ़ी है, बिट्स एंड पीसेस में पढ़ी है, लेकिन अब ये आप लोगों की जिम्मेदारी है। एनसीईआरटी की चारों बुक्स कंप्लीट हो चुकी हैं, gc leong भी हम लोग ऑलमोस्ट आधे में पहुंचने वाले हैं, ठीक है। तो मैं ये कहूंगा कि आप लोग अगर जो यूपीएससी वगैरह की तैयारी कर रहे हैं, जब तक हम लोग Geography का कोई फुल फ्लेश्ड कोर्स नहीं लेके आते, ठीक है, जिसकी वजह से चांसेस इस साल तो कम है, I don't think कि हम अभी इसको इतनी जल्दी ला पाएंगे, लेकिन फिर भी आप लोगों को इतने कंसेप्ट समझा दिए गए हैं, मैंने आपको इतना Geography पढ़ा दी है कि अब आप एक दूसरे से चीजों को रिलेट कर सकते हैं। और अगर आप अपने नोट्स वगैरह कहीं पर बना रहे हैं तो you can have the consolidated notes किसी भी टॉपिक को लेकर, ठीक है। अब आप लोगों को जो टॉपिक की कनेक्टिविटी है, जो कंसेप्ट की कनेक्टिविटी है, वो बनानी अब तक आ गई होगी, ठीक है। अगर किसी को प्रॉब्लम है तो then I can take a session on session one और टू सेशंस अकॉर्डिंग टू that कि आप किस तरीके से जो हमारी चार बुक्स हैं एनसीईआरटी की प्लस जो gc leong है उसको किस तरीके से आप कनेक्ट करें, वो थोड़ा सा मैं आप लोगों को हेल्प कर सकता हूं। अगर आप लोगों को इस तरीके की जरूरत महसूस होती है तो आप मुझे नीचे या तो कमेंट सेक्शन में बताइएगा, या फिर जो टेलीग्राम का ग्रुप है वहां पर ज्वाइन करके आप ये चीज बताइएगा कि अगर आपको ये कनेक्टिविटी करने में इशू आ रहा है तो आप मुझे बता सकते हैं, मैं आपको थोड़ा सा गाइड कर दूंगा कि किस तरीके से आप चैप्टर, एक दो चैप्टर के एग्जांपल्स लेके कि आप इसको कैसे कनेक्ट करें, ठीक है। लेकिन कनेक्टिविटी आपको करनी पड़ेगी, क्योंकि यूपीएससी की अगर आप लोग तैयारी कर रहे हैं तो आप चैप्टर्स को, आप टॉपिक्स को बिट्स एंड पीसेस में नहीं पढ़ सकते। वो तो हम लोगों ने बुक्स वाइज चीजें कवर करी हैं, तो हम लोगों को ऐसे पढ़ना मजबूरी थी। हमने अगर कोई हम फुल कोर्स जो था, अगर हम Geography का फुल कोर्स लेके चलते तब बात अलग थी कि हम पूरे के पूरे टॉपिक को खुद ही लिंक करते हुए चलते, ठीक है। तो अभी फिलहाल के लिए ऐसा है कि बेटर ये रहेगा कि आप लोग फुल कोर्स का वेट ना करें, और बेटर ये है कि आप लोग अगर चीज़ें पढ़ रहे हैं, आपने एनसीईआरटीज पढ़ ली हैं, आप साथ साथ gc leong भी पढ़ रहे हैं, तो इन टॉपिक्स की आप कनेक्टिविटी बनाएं और एक कंसोलिडेटेड फॉर्म में कंसेप्ट्स और टॉपिक्स को नोट डाउन करके रखें, ठीक है। बिट्स एंड पीसेस में करके काम नहीं चलेगा, ठीक हो गया। अगर फिर मैं कह रहा हूं किसी को अगर कोई डाउट होता है कि किस तरीके से ये कनेक्टिविटी करनी है तो आप नीचे या तो कमेंट सेक्शन में लिखिएगा, या फिर आप जो टेलीग्राम का हमारा ग्रुप है ookul GS UPSC discussion forum, वहां पर पूछ सकते हैं। मैं आपको एक या दो चैप्टर के, एक या दो टॉपिक के एग्जाम्पल्स लेके एज सच किसी दिन लाइव सेशन के थ्रू या किसी दिन किसी चीज इस तरीके के कोई वीडियो के थ्रू मैं आपको ये समझा दूंगा कि कनेक्टिविटी आप लोगों को कैसे करनी है, बस, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। Deltas are thus less satisfactory sites than estuaries for the siting of large ports, ठीक है। हमें पता है कि डेल्टा जो है वो लार्ज पोर्ट्स के लिए ज्यादा सेटिस्फैक्ट्री साइट्स नहीं है, एस्चुरीज ज्यादा है, क्योंकि एस्चुरीज में हमें पता है क्या होता है कि सबमर्ज, जो लैंड का एरिया है वो सबमर्ज होता है, ठीक है। Though this can be overcome by the construction of artificial harbors or by dredging, this is expensive and in some instances impractical, ठीक है। इस समस्या को दूर किया जा सकता है, या तो हम लोग आर्टिफिशियल हार्बर बना सकते हैं या फिर ड्रेजिंग। ड्रेजिंग का मतलब मैंने आपको बताया था लास्ट लेक्चर में भी कि जो सरफेस के ऊपर, जो रिवर बेड के ऊपर जो सिल्ट जम जाती है उसको निकालना, ठीक है, उसको निकालने के को जो मशीन वगैरह यूज होती है that is known as dredgers, ठीक है। लेकिन कहीं कहीं पर ऐसा है कि ये बहुत एक्सपेंसिव प्रोसेस भी है और कभी-कभी ये इंप्रैक्टिकल भी हो जाती है, ठीक है, तो इसलिए इसका यूज एज सच हर जगह करा जाए वो पॉसिबल नहीं है, ठीक है। Some river changes their course from time to time, others are made difficult for navigation by their seasonal variation in the amount of water discharge, and others may suffer from ill-drained marshes and stagnant waters, leading to ill health and waterborne diseases. ठीक है, तो कुछ नदियों का क्या है कि जो कोर्स है यानी कि जो रास्ता है वो चेंज होता रहता है। कभी-कभी किसी में ये होता है कि पानी का जो अमाउंट है वो सीजनली वेरी करता है, यानी कि बारिश के दिनों में बहुत ज्यादा पानी हो जाता है, गर्मी के दिनों में सूख जाती है, तो भी उसमें नेविगेशन नहीं किया जा सकता। कुछ में ऐसा होता है कि मार्शेज होते हैं, मार्शी लैंड जो होते हैं वो होते हैं, दलदल वगैरह होते हैं, स्टैग्नेंट वाटर होता है यानी कि पानी रुका हुआ होता है, तो उसकी वजह से क्या है कि वाटर बॉर्न डिजीजेस वगैरह उसमें हो सकती है, नेविगेशन के लिए उसको ज्यादा यूज नहीं किया जा सकता। Many rivers flood, bursting levees and causing untold damage to crops. हमने पिछले लेक्चर में भी बात की थी किस तरीके से जो लेवीज बनाए जाते हैं, जो आर्टिफिशियल एम्बैंकमेंट्स, तटबंध बनाए जाते हैं, वो अगर ज्यादा पानी आता है तो टूट जाते हैं, ठीक है, तो ये भी कुछ नदियों की प्रॉब्लम है। The floods may add a layer of fertile silt to the flood plain, but excessive flooding as in the Orinoco may discourage people from cultivating crops at all. ठीक है, यानी कि थोड़ा बहुत जो हमारे एल्यूवियम्स वगैरह आ रहे हैं, यानी कि जो हमारे फर्टाइल सिल्ट वगैरह आ रही है वो तो ठीक है, लेकिन अगर बहुत ज्यादा होगी तो वो भी फिर सही नहीं है, ठीक है। On the other hand the advantages of river often outweigh the destruction that they cause, यानी कि इनके एडवांटेजेस एक तरीके से कह सकते हैं कि ज्यादा है compare to their destructions. Upper course की अगर हम बात करें तो rivers with steep gorges and waterfalls provide natural sites for the generation of hydroelectric power, ठीक है, leading to the establishment of metallurgical industries, engineering and aluminium smelting which can be profitably run on cheap and abundant power. यानी कि जो अपर कोर्स होता है वहां पर हमें पता है कि क्या है कि स्लोप ज्यादा है, ठीक है, स्टीप गॉर्जेस वगैरह होते हैं, तो वहां पर हम लोग क्या कर सकते हैं, हाइड्रोइलेक्ट्रिक पावर प्लांट वगैरह जो है जनरेट कर सकते हैं, ठीक है, और वहां पर एक डैम वगैरह बना के इस तरीके की चीजों को यूज किया जा सकता है, इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस की जा सकती है, जिससे फिर कुछ मेटलर्जिकल इंडस्ट्रीज है, इंजीनियरिंग एल्यूमिनियम स्मेल्टिंग इंडस्ट्रीज है, जिनको अबंडेंट पावर यानी कि चीप अबंडेंट पावर का यूज करते हुए बनाया जा सकता है, ठीक है। Dams constructed across rivers hold back flood water which if allowed to flow downstream unchecked may cause widespread disastrous flood in the lower course. Example in the Indus and the Ganges plain. यानी कि ऊपर डैम वगैरह बनाया जाता है तो उससे जो है फ्लड को चेक किया जाता है। अगर मान लीजिए ऊपर कोई इस तरह का डैम वगैरह नहीं बनाया जाएगा तो फिर सारा का सारा पानी जो है वो नीचे आ जाएगा और नीचे का जो लोअर कोर्स है वहां पर बहुत ज्यादा तेजी से फ्लड आ सकता है, ठीक है। The regions of insufficient rainfall such as Egypt and the Chao Phraya basin in Thailand, irrigation canals fed, fed by the main stream enable many crops to be successfully cultivated. ठीक है, कहीं पर अगर पानी कम है तो फिर इस तरीके के डैम्स वगैरह से पानी लेके जो है यूज किया जा सकता है। ठीक है, और उससे इरिगेशन वगैरह किया जा सकता है। The upper streams develop river captures and the resultant wind gaps may facilitate construction of upland roads and railways. ये मैंने आपको बताया था पिछले चैप्टर में, हमने पिछले लेक्चर में भी ये चीज़ बात की थी कि रिवर कैप्चर किस तरीके से होता है और उसके थ्रू किस तरीके से विंड गैप्स वगैरह बनते हैं। ठीक है, और उन विंड गैप्स में हम लोग जो है रोड्स बना सकते हैं, रेलवेज वगैरह बना सकते हैं। The river valley provides a convenient means of land communication. ठीक है, उसके थ्रू लैंड कम्युनिकेशन जो है वो किया जा सकता है। The flood plains of large rivers with their thick mantles of fine silt are some of the richest agricultural areas of the world. यानी कि जो फ्लड प्लेन्स वगैरह है वहां पर क्या है कि फाइन सिल्ट या कह सकते हैं फर्टाइल सिल्ट वगैरह होती है, तो वो सबसे ज्यादा रिचेस्ट एग्रीकल्चरल एरियाज हैं ऑफ द वर्ल्ड के। They may support very dense population and a chain of large cities may be strung along their banks. Obviously बात है, अगर वो एग्रीकल्चर एरिया है तो वहां पर खेती वगैरह ज्यादा होगी, वहां पर फिर सेटलमेंट्स वगैरह ज्यादा होगा, तो वहां पर सिटीज वगैरह भी ज्यादा होंगी। ठीक है, many deltas are equally fertile, जैसे कि गैंजेस डेल्टा है, accounts for almost all the jute grown for world consumption. ठीक है, जूट ग्रोन का जो रीजन है, यानी कि जहां पर जूट की खेती होती है, वो हमारा गंगा का जो डेल्टा है वहां पर है। ठीक है, the Nile delta produces superior quality cotton and several crops of rice a year. जो नाइल का डेल्टा है वहां पर भी ये चीजें होती हैं। The productive hinterlands are able to support ports such as New Orleans for the Mississippi Basin, Rotterdam for the Rhineland and the Kolkata for the Indo-Gangetic Plain. इस तरीके के जो हिंटरलैंड्स वगैरह है वो क्या कर सकते हैं, दे प्रोवाइड सपोर्ट पोर्ट्स, ये सपोर्ट पोर्ट्स की तरह काम करते हैं। ठीक है, मेन पोर्ट्स नहीं है ये, सपोर्ट पोर्ट्स की तरह काम करते हैं। ठीक, इसके बाद fresh water fishing is important along many rivers and lakes. ठीक है, फ्रेश वाटर फिशिंग भी की जाती है। The organic matter brought down by the river water provides valuable food for fish and for spawning purposes. ठीक है, यानी कि जो ऑर्गेनिक मैटर जो रिवर्स द्वारा ले, लाया जाता है वो फिशेस के लिए वैल्यूएबल फूड का काम करता है, और उसी को बेसिकली जो फिशेस वगैरह है वो स्पॉनिंग के लिए भी यूज करती है। स्पॉनिंग वगैरह का मतलब होता है to lay down their eggs. ठीक है, वो अपने अंडे वगैरह देने के लिए उसका यूज करती है। River supply water for domestic consumption, sewerage and other industrial purposes. River का पानी जो है वो इसके लिए भी यूज होता है, डोमेस्टिक कंजम्पशन यानी कि जो घरों में यूज करते हैं, सीवरेज के लिए, इंडस्ट्रियल पर्पस के लिए। In Lancashire the soft water from the milestone grit is used for washing, dyeing and bleaching textiles. Rivers form the political boundaries between many countries. बहुत सारे देशों के बीच में नदियां जो है वो पॉलिटिकल बाउंड्रीज का काम भी करती है। The Mekong separates Laos from Thailand and the Yalu forms the well defined border between North Korea and the eastern USSR. ठीक है, तो ये सारे के सारे ह्यूमन एस्पेक्ट्स, मतलब आप एक तरीके से कह सकते हैं कि ह्यूमंस की डेली लाइफ में, चाहे वो इकोनॉमिक लाइफ हो चाहे वो सोशल लाइफ हो, किस तरीके से रिवर्स जो है वो रोल प्ले कर रही है। तो पूरा का पूरा एक होलिस्टिक यहाँ पर आप लोगों को व्यू देखने को मिला है कि जिसमें हम लोग ट्रांसपोर्टेशन से भी यूज़ कर रहे हैं, किस तरीके से उसका हम लोग इलेक्ट्रिसिटी बनाने के लिए यूज़ कर रहे हैं, डैम्स वगैरह बना के हम लोग अनकंट्रोलेबल फ्लड को या अनकंट्रोलेबल फ्लो को चेक कर रहे हैं, उस एरिया से पानी लेके हम लोग इरिगेशन के लिए उसको यूज़ कर सकते हैं।
ठीक है। फर्टाइल प्लेन वगैरह जो है उसके थ्रू, चूंकि फर्टाइल सिल्ट वगैरह आ रही है तो फर्टाइल प्लेन में हम लोग जूट कंजम्पशन, जैसे जूट प्रोडक्शन इंडिया में होता है, या फिर नाइल में एग्जांपल दिया गया है आपका कॉटन ग्रो हो रही है, राइस ग्रो हो रहा है, इस तरह की चीज़ है। फिशिंग के लिए इंपॉर्टेंट ग्राउंड है, पानी को है जो वो वाटर सप्लाई के लिए यूज हो रहा है, पॉलिटिकल बाउंड्रीज यहाँ पर बन रही हैं। तो इस तरीके की काफ़ी सारी चीज़ें हैं कि Human Aspects of river एक तरीके से कह सकते हैं कि what is the role the rivers are playing in the human life. ठीक है, तो ये चैप्टर इसी के साथ कंप्लीट होता है। अब अगले लेक्चर में यानी कि कल के लेक्चर से हम लोग जो है अगला chapter that will be chapter number six उसको स्टार्ट करेंगे। ठीक है, चलिए, तो कंटेंट रिलेटेड आपको अगर कोई भी डाउट होता है तो आप हमारा टेलीग्राम का जो ग्रुप है that is ookul G S UPSC discussion forum, उसको ज्वाइन करके पूछ सकते हैं। इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, या फिर आप इसको टेलीग्राम में सर्च करके भी ज्वाइन कर सकते हैं। बाकी इस वीडियो सीरीज का जो फुल कोर्स है वो हमारी वेबसाइट पर अवेलेबल है, उसका लिंक जो है नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। वहां पर आप लोगों को सारे के सारे वीडियोज मिल रहे हैं और धीमे धीमे वहां पर सारे के सारे नोट्स और क्विजेस जो है वो भी अपडेट कर दिए जाएंगे। तो वीडियोस के थ्रू आप लोग पढ़ सकते हैं, कंसेप्ट सीख सकते हैं, नोट्स के थ्रू आप लोग रिवाइज कर सकते हैं और क्विजेस के थ्रू आप लोग अपनी प्रिपरेशन को असेस कर सकते हैं। कोर्स परचेस करने संबंधी अगर आप कोई टेक्निकल क्वेरी फेस करते हैं तो उसके लिए आप इस व्हाट्सएप नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, that is nine four nine eight zero eight six three eight zero. बाकी अगर आप हमसे कोई और बात शेयर करना चाहें, कुछ भी पूछना चाहें या कुछ बताना चाहें तो आप हमारी ईमेल आईडी का यूज भी कर सकते हैं, that is support at the rate ookul dot C O. बाकी हमसे ज़्यादा जुड़ने के लिए आप हमें फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे, लिंक्डइन पे और ट्विटर पे भी फॉलो कर सकते हैं।
Thanks for watching till the end. आप हमारे अदर कोर्सेज को इन प्लेलिस्ट्स के थ्रू एक्सेस कर सकते हैं। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो लाइक ज़रूर करें, इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर आपने अभी तक हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा ताकि आपको हमारे सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। अपने कमेंट्स करके हमें ज़रूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसा लगा।